हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनीसा, cook with ANISHA में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए paneer की बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूं, जो कि बच्चों से बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें फ्रेंड्स, और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ एक कढ़ाई में आधी छोटी चम्मच ऑयल ले लिया था मैंने, इसमें डाल दिया है जीरा, काली मिर्च, चार से पाँच हरी इलायची, इसी के साथ मैंने डाल दिया यहाँ पे लौंग। आप जो भी खड़ा मसाला डालना चाहते हैं आप वो डाल सकते हैं। यहाँ पे तेज़ पत्ता डाल दिया मैंने और यहाँ दो रफली चॉप्ड मैंने ऑनियन डाल दिया है। इसी के साथ यहाँ पे दस कली मैंने लहसुन की डाल दी है और दो टमाटर मैंने रफली चॉप करके रखे थे वो भी यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। इसी के साथ एक इंच अदरक का टुकड़ा भी मैं यहाँ पे डाल दूँगी। इसमें मैं डाल दूँगी दस से बारह काजू। अगर आपके पास मगज के बीज हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, उससे ग्रेवी बहुत ही थिक बनती है। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला। और अब इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा नमक, जिससे कि इसकी कुकिंग प्रोसेस बहुत फास्ट हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। और अब इसी के साथ यहाँ पे मैं डाल दूँगी आधा ग्लास पानी। पानी इतना डालें कि इसमें टमाटर, प्याज ये सब अच्छे से डूब जाए। तो यह मैंने आधा ग्लास पानी डाला है और इन सबको हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। और फिर इसे हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ मैंने डाल दिया आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, और इसी के साथ दो कश्मीरी लाल मिर्च जो सूखे वाले हैं वो भी मैं तोड़ के डाल रही हूँ। इससे कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी का और ये तीखा नहीं होता है, बहुत ही कम तीखा होता है। तो इस सबको हम मिक्स कर लेंगे और फिर इसे हम ढक के थोड़ी देर पकाएंगे, जिससे कि बहुत ही जल्दी ये गल जाए। तो ये देखिए कितने अच्छे से गलने लगा है। बस एक बार चला लेना है और फिर थोड़ी देर के लिए हम इसको एक मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। तो ये देखिए गल चुका है हमारा प्याज और टमाटर, कितनी जल्दी गल के रेडी हो चुका है। ढकने से कुकिंग प्रोसेस जल्दी होने लगता है। तो ये देखिए अब गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब इसको हम करेंगे ठंडा। तो ये देखिए हमारा मिश्रण ठंडा हो चुका है। तो इसको मैंने एक ग्राइंडिंग जार में निकाल लिया, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा पेस्ट इसका रेडी हो चुका है, बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। तो यहाँ फिर मैंने एक कढ़ाई लिया, इसमें एक टेबल स्पून ले लिया मैंने ऑयल, और इसमें हम जो है एक छोटा सा प्याज चॉप करके डाल देंगे। बहुत ही एकदम बारीक चॉप करना है, आप इसके लिए चॉपर का भी यूज कर सकते हैं।
और प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक हमें भून लेना है। तो ये देखिए प्याज का कलर चेंज होने लगा है, बहुत जल्दी चेंज हो जाता है। तो ये देखिए एकदम कलर हो चुका है इसका चेंज। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी टमाटर। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा टमाटर ले लिया था, अगर बड़ा टमाटर है तो आप आधा ही ले सकते हैं, क्योंकि हमने पहले भी टमाटर डाला है तो हमारी सब्ज़ी खट्टी हो जाएगी ज़्यादा टमाटर डालने से। तो इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि प्याज और टमाटर ये देखिए कितने अच्छे से भून के रेडी हो चुका है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक जो है शिमला मिर्च, और इसको मैंने चौकोर चौकोर चॉप किया है। आप चाहें तो इसको जो है रफली बहुत ही बारीक चॉप कर सकते हैं, बट ये जो है ये थोड़ा बड़ा रहता है तो अच्छा लगता है। फिर इसमें मैंने डाल दिया जो हमने ग्राइंड करके रखे थे प्याज और टमाटर का पेस्ट बना के रखा था, वो मैंने डाल दिया है और इसको हम अच्छे से भून लेंगे इस तरह से चलाते हुए। और फ्लेम को आप मीडियम टू लो ही रखें और इसको हमें ढक के थोड़ी देर पका लेना है, जिससे कि इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। और ये जो देखिए ये बबल्स उड़ते हैं ना, वो भी नहीं उड़ेंगे और आप भी सेफ रहेंगे। तो इसलिए इसको ढक के पकाना बहुत ज़रूरी रहता है और इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है सब्जी का। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको चला लेना है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच ही मैंने जीरा पाउडर भी डाल दिया है, जो कि स्किप हो चुका है। तो इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे और फिर एक बार और हम इसको ढक के पकाएंगे ताकि मसाले अच्छे से भून जाए और कलर बहुत अच्छा आता है इससे। तो ये देखिए मैंने ढक दिया था और ये देखिए कितना अच्छा कलर इसका आया है। और जो हमारे मसाले हैं उन्होंने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है, ऊपर से ऑयल आने लगा है। तो इसका मतलब है कि हमारे मसाले भुन के रेडी हो चुके हैं। यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं और यहाँ पे जो मैंने ग्राइंडिंग जार में लगा हुआ था पानी, बस वही डाला है। इसी के साथ वन फोर्थ टी स्पून मैंने चीनी डाल दिया है, जिससे कि हमारी सब्ज़ी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और जो भी मसाले होते हैं ना वो बैलेंस हो जाते हैं। और यहाँ पे 200 ग्राम paneer मैंने डाल दिया है कट करके इस तरह से, ये देखिए। और हमारी सब्ज़ी देखिए कितनी सुंदर लग रही है देखने में फ्रेंड्स, यकीन मानिए खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अभी इसमें हम और डालेंगे paneer. यहाँ पे मैंने 100 ग्राम paneer को जो है क्रश करके इसमें डाल दिया है। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी लगता है इस paneer में, जो इसको paneer lababdar बोलते हैं, बहुत ही टेस्टी बन के ये रेडी होता है। और जो हमने paneer ग्राइंड करके डाला है ना, वो और बहुत जल्दी ग्रेटेड paneer बहुत अच्छा लगता है। इसी में मैंने डाल दिया आधी छोटी चम्मच गरम मसाला और इसमें मैंने लास्ट में आप डाल दें आधी छोटी चम्मच घी। घी या बटर आप डालें, इससे बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। लास्ट में डालने से बहुत अच्छा स्वाद आता है। आप ज़रूर इस ट्रिक को यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छी बनेगी आपकी सब्जी। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ धनिया के पत्ते।
और गैस को हमने ऑफ़ कर दिया है फ्रेंड्स। और ये देखिए कितना अच्छा हमारा सब्ज़ी बन के हो चुका है रेडी। तो इसको चलिए हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक प्लेट में मैं इसको निकाल रही हूँ। बहुत ही टेस्टी हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हुई है। और ये लीजिए तैयार है हमारा paneer lababdar. बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी। इसको आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। बच्चे से बड़े तक सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतनी टेस्टी हमारी सब्जी बनके रेडी हुई है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी, मेरी मेहनत कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को अभी तक आपने फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें और मेरे इंस्टाग्राम पेज को भी ज़रूर से फॉलो करें। मिलते हैं किसी नए रेसिपी, किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता।